बहुत मज़ेदार पप्रिकम करने वाले हैं Conservation of Momentum ये क्या होता है? पहले कि मैं ये समझाऊँगे एक एक ग्जाप्टल के साथ और फिर इसका Mathematical Denimation करेंगे पहले कि हम बात करते हैं कि Conservation of Momentum है क्या? एक्जाप्टल के साथ देखते हैं Suppose दोनों दो बाउल है एक का मास है M1 और एक और बाउल है दूसरी का मास है M2 तोनों Initial Velocity क्या U1 Initial Velocity को हम U1 से देनोट करते हैं और इसकी Initial Velocity हो जाएगी U2 जो दोनों की सेम नहीं है ठीक है? दोनों Initial Velocity U1 और V1 से मूव कर नहीं है और ज्योंकि इनके Initial Velocity सेम नहीं है तो क्या होगा? ये थोड़ी दूर बाद जाकर करके एक दूसरी से तक्रा जाएगी ठीक है? फ्रेक्शन ओनों की सेकेंड के लिए तक्रा है ये क्या है M1 and this is M2 तक्रा करके एक दन से अलग भी होगी जाए चीवाता कट्णा ये दोब बोल सेंकर के तको आप लोग इसको तेक पाओ गया असानी से अब मास तो दोब बोल का स्म रहेगा ये M1 रहेगा ये M2 रहेगा लेकिन Velocity चेंज हो जाएगी इसकी Velocity हो जाएगी V1 और इसकी Velocity हो जाएगी V2 अब मैं आप लोगों को समझाते हूँ कि Conservation of Momentum है क्या Momentum क्या है पहले हम देख लेते है Momentum is equal to क्या है P, M, V P is equal to M, V ये हमारा Momentum होता है अब देखो वो ये कह रहा है Conservation कि दो अगर Body Object है उनमें कुछ Momentum है और आप आपसमें तकराते हैं तकरानी की बात फिर से अले हो जाते हैं तो Total Momentum of these two bodies Individual नहीं, Total इसका Momentum plus इसका Momentum will equal be इसका Momentum and इसका Momentum करके दिखाते हूँ पहले मैं आपको फिर Mathematical Therapy शीन दिखा लेगे देखो ये ये कह रहा है कि इसका Momentum होगा तो क्या होगा? और इसका Momentum plus करेंगे क्योंकि हम Total Momentum की बात करें P2 क्या हो जाएगा? P2 is equal to M2 and U2 ये इसको यहां से मिटा लेते हो ताकि आप पंशे जबाव इसका Momentum? इसको यहां लेते क्यों P1 है क्या? M1 P1 और P2 क्या है? M2 U2 वो ये कह रहा है तक्राने के बाद Total Momentum will be conserved मतलब this will equal to be M1 V1 plus M2 V2 हो सकते है? दो का Individual Momentum change हो जाएग जाहिश सी बात कर जरूर होगा But the Total Momentum Before Poloism will equal to Total Momentum after Poloism समझा गे ये बाद? है क्या? अब इसका Mathematical Deligation दे ले लेते हैं Mathematical Deligation के लिए हम क्या करेंगे? देखते हैं देखो जब ये object दोनों एक दुसे से टकरा रहे हैं तो कुछा कुछ force exert कर रहे हैं पहली वाली force क्या होगी? First object की second object को force First object की second object को force Third law of motion क्या कहता है? Third law of motion कहता है There is equal and opposite action Reaction to every action मतलब जितना force ही इसको लगाएगा उतना ही force ये इसको लगाएगा लेकिन direction क्या होगी? Opposite होगी तो forces दोनों मतलब इसकी force को से second वाली की first को बराबर होगी लेकिन direction अलाग change होगा उतो different वात लेकर आजाएगा minus opposite जिस direction में ये इसको force लगा रहा है वसी direction में उतनी force लगेगी but force will be opposite इसलिए क्या होगी आजाएगा F first to second will equal to be minus F second to first now second law of motion सार मैं उतनी आजाती हो आजाती हूँ आजाती हूँ आजाती हूँ आजाती हूँ आजाती हूँ mass into acceleration और force लगा कुन रहा है पहला object लगा रहा है तो that this will be force is equal to M1 क्योंकि object कहांसा लगा रहा है पहला object लगा रहा है and acceleration की जगे क्याल केंगे हम V minus U upon T तो इसकी वी करह है mass M1 V1 minus U1 upon T right, कुछसी वाली first key, second second वाले की force क्या हो जाएगी, मैं इसको अलगतर देते हूं, second वाले की force, क्या हो जाएगी M2, yes very good, V2 minus U2 upon T this will be force of second object, अब जायसी बात है, इसको इसके बरावरी के ने तो इसकी जगे, इस वाली equation में भी को इसको put करते क्या हो जाएगा, M1 V1 minus U1 upon T is equal to क्योंकि opposite direction में इसकी साइग क्या हो जाएगा minus, इसकी जगे आप क्या हो जाएगा M2 V2 minus U2 upon T, अब इस equation को solve कर लेते हैं, ये equation solve करते हैं, हमारे पास क्या answer आएगा that will be M1 U1 M1 plus M2 U2 as equal to M1 V1 plus M2 V2 ये ही है conservation of momentum, जो मैंने आप लगोंको पहले बताया था ना, अब हमने इसको proof किया है, अब ये होगा क्या different example के साथ इसका मैं application आपको बताऊगा मतलत दो objects है ना दो objects की force, हम क्या कर सकते हैं अगर हमारे को एक mask तो मैं example बताती है इस equation को मैं यही छोड़ देती हूं इसको erase करते है एक बहुत common question आपको से पुछा जाता है calculate the recoil velocity of gun gun जब भी बंदूग चलाते हैं तो उसको से जब bullet निकलती है न तो जो gun है वो वापिस bounce back करती है तो उसकी velocity अगर calculate करनी है कुछ ना कुछ की बन होगा क्या calculate करनी की बात करनी है recoil velocity of gun मान लेकर गेवन है आप लोगों को mass of gun is equal to say for example तो कुछ पर हो सकता है ठीक है mass of mass of bullet say for example आपको 20 ग्राव देगी है right velocity after fire velocity of bullet after fire say for example आपको देदिया 200 meter per second क्या calculate करना है recoil velocity अगर हम इसको mass m1 मान ले तो इसको convert कर ले तो कर ले तो ग्राव में यह ध्यान रहे कि units हमेशा same होनी चाहिए अगर ऐसे calculate कर दो तो question गलत हो जाएगा तो यह mass of gun let it be m1 mass of bullet let it be m2 initial velocity velocity दोनों ही rest में थे ना gun चली ना bullet चली तो initial velocity u1 और u2 दोनों क्या होगे 0 ठीक है okay velocity of तो यह क्या होगी V2 इनकी values put कर तो इस वाली equation में देपो आपको आजाएगा आपको निकालना है V1 निकालना है यह calculate करना है V1 recoil velocity of value put करेंगे mass m1 is 2000 gram multiplied by u1 कितने 0 plus m2 is m2 कितांगे रहने 20 gram multiplied by u2 0 is equal to यह तो सोच रहे है यह तो सारा का सारा 0 होगा है equal to क्या है mass m1 is 2000 gram multiplied by V1 calculate करना है right V1 plus m2 is 20 gram into V2 क्या है 200 meter per second यह निसा आप हाद में इसके लगा ले आपको solve कुरना है अभी आपको खाली यह बता रहे हूं how to calculate equal velocity यह तो क्या होगा 0 क्यों calculate क्या करना रहे है खाली V1 calculate करना होगी हमारे पास क्या होगा 2000 into V1 plus 200 into 20 into 200 V1 आसानी से आप इतर ले आएंगे और calculate करतेगे So इसको आगे हम अब छोड़ देते हैं आपके लिए calculate कीजी थोड़ी सी मेहनत करो solve हो जाएगा कहने का यह मतलब रहे कि conservation of moment को कैसे solve परेंगे M1 U1 plus M3 U2 is equal to M1 V1 plus M2 V2 अगर हमारे को दो objects है दो के mass दे रखे हैं दोनों की initial हो सकता है इसमें तो initial दोनों rest में तो initial velocity 0 थी हो सकता है initial velocity कुछ given हो तब आपको initial velocity put करनी होगी जो भी चीज़े directly आपको इस formula में put करना answer आ जाएगा right calculations कीजिए और इस topic को भी perfectly तयार कर लीजिए और अपने दोस्तों की भी शेयर करना ना भूले जिससे की सारे बचे पढ़े तब तक के लिए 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 तक के लिए